Hello friends, welcome to Prep IAS. आप सभी लोगों का प्रेप IAS पे स्वागत है। फ्रेंड्स, हर संडे को हम लोग ऐसे के सेशंस कंडक्ट कर रहे हैं एंड इसी सीरीज में आज हमारा सेकंड सेशन है। आज जो हमारा ऐसे का टॉपिक है वो UPSC, अ, 2019 में पूछा गया था। क्या टॉपिक है? Neglect of primary health care and education in India are reasons for its backwardness. प्राथमिक स्वास्थ्य सेवा और शिक्षा की उपेक्षा भारत के पिछड़ेपन के कारण है, ये ऐसे पूछा गया था। अब फ्रेंड्स देखिए, इस तरह के ऐसे में कंटेंट का इतना इशू नहीं होता है क्योंकि हेल्थ केयर एंड एजुकेशन आप जीएस में काफ़ी अच्छे से पढ़ते हैं। तो फिर इस तरह के ऐसे में क्या चीज़ मैटर करती है, वो है कि कितनी डायमेंशंस आप कवर कर रहे हैं, आपके ऐसे का स्ट्रक्चर कैसा है और किस तरह से आप अपने स्टेटमेंट्स को, अपने आर्ग्यूमेंट्स को फैक्ट से वैलिडेट कर रहे हैं। ठीक है, तो इन सब चीज़ों पे आपका फोकस होना चाहिए। अब फ्रेंड्स, ये जो ऐसे का टॉपिक है, देखिए इसमें क्या-क्या कीवर्ड्स हैं। सबसे पहला है primary health care, then primary education, ठीक है, उसके बाद उसका निग्लेक्ट एंड इसकी वजह से बैकवर्डनेस आ रही है। ठीक है, तो इस चीज़ को आपको ऐसे में एक्सप्लेन करना है। अब क्या-क्या डिफरेंट डायमेंशन हो सकती हैं, सबसे पहले आप इंट्रोड्यूस करेंगे एंड किस तरह से आप इंट्रोड्यूस कर सकते हैं ये हम काफ़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे। देन आप बता सकते हैं कि आप जो ऐसे में डिफरेंट डायमेंशन कवर करने वाले हैं उसको आप ब्रीफ में एक पैराग्राफ में लिख दीजिए कि मैं शुरुआत इस तरह से करूंगा, ये सारी डायमेंशन मेरे ऐसे में रहेगी, देन फिर मैं कंक्लूड करूंगा। तो ये आप ब्रीफ में एक पैराग्राफ लिख, अ, लिख दीजिए ताकि जो एग्जामिनर है उसको पता चल जाए कि उसको आपके ऐसे में क्या चीज़ मिलने वाली है। देन आप बताइए कि प्राइमरी हेल्थ केयर और एजुकेशन इनकी इंपॉर्टेंस क्या है। ठीक है, इनका किस तरह से कंट्रीब्यूशन होता है डेवलपमेंट में, ऑब्वियस सी बात है। देन आप बताइए कि अगर हेल्थ केयर और एजुकेशन पुअर है तो किस तरह से बैकवर्डनेस आती है, ये साफ-साफ ऐसे में पूछा गया है। अब फ्रेंड्स, इसके बाद आपको ये चीज़ बतानी होगी कि करंटली प्राइमरी हेल्थ केयर और एजुकेशन की क्या सिचुएशन है इंडिया में। ठीक है, उसके क्या, अ, रीजंस होंगे ये आपको बताने होंगे कि क्यों प्राइमरी हेल्थ केयर काफ़ी पिछड़ी है और जो एजुकेशन है उसकी स्थिति काफ़ी बेकार है, इसके आपको कारण बताने होंगे। लेकिन केवल रीजंस देने से काम नहीं चलेगा, आपको कुछ और भी डायमेंशंस ऐड करनी होगी। आप बता सकते हैं कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स क्या हैं वो आप बता सकते हैं। आप बता सकते हैं कि गवर्नमेंट के एफर्ट्स क्या हैं, गवर्नमेंट क्या-क्या इनिशिएटिव ले रही है, गवर्नमेंट की क्या-क्या स्कीम्स है वो आप बता सकते हैं। उसके बाद आपको बताना होगा सोल्यूशंस क्या है, क्योंकि अगर गवर्नमेंट के एफर्ट सफिशिएंट होते तब तो हेल्थ केयर और एजुकेशन की जो स्थिति है वो अच्छी होती, लेकिन वो नहीं है, तो आपको कुछ सोल्यूशन सजेस्ट करने होंगे, ठीक है, और फिर उसके बाद आपको कंक्लूड करना होगा। तो ये सारी डायमेंशन आपके एसे में होनी चाहिए, इससे आपका एसे काफ़ी अच्छा होगा। अब फ्रेंड्स देखिए, इस तरह के एसे में कंटेंट का इशू कभी भी नहीं होता है। जितने भी लोग ठीक-ठाक तैयारी कर रहे होंगे उनके पास काफ़ी कंटेंट होगा हेल्थ केयर और एजुकेशन के ऊपर, लेकिन किस तरह से उसको आप स्ट्रक्चर वे में लिखते हैं, किस तरह से अपने आर्ग्यूमेंट्स को वैलिडेट करते हैं, वो चीज़ मैटर करती है। अब फ्रेंड्स हम वन बाय वन सारी की सारी डायमेंशंस को एड्रेस करते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन। फ्रेंड्स इंट्रोडक्शन आप काफ़ी तरीके से कर सकते हैं, कुछ लोग कोटेशंस को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे दो कोटेशन आपके सामने हैं जहाँ पे हेल्थ एंड एजुकेशन की इंपॉर्टेंस बताई गई है। देन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो फैक्ट्स वगैरह लिखना पसंद करते हैं। मैं पर्सनली इसको प्रीफर करता था क्योंकि मेरा करंट अफेयर काफ़ी अच्छा होता था। तो देखिए आप यहाँ पे हेल्थ का पुअर स्टेटस बता सकते हैं। इंडिया की रैंक है 145, किसमें? Health care access and quality index में। देन आप आसेर की रिपोर्ट कोट कर सकते हैं जिसमें उन्होंने बताया था कि स्टैंडर्ड 5 के जो स्टूडेंट्स हैं उनमें केवल 27.8% ही डिविजन्स वगैरह कर सकते हैं। तो इससे आप एजुकेशन की पुअर स्टेट को बता सकते हैं। देन आप एक डेवलपमेंट का इंडिकेटर बता सकते हैं। आप ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को यहाँ पे कोट कर सकते हैं कि इंडिया की रैंकिंग 131 है। तो यहाँ पे आपने बता दिया कि पुअर हेल्थ है, पुअर एजुकेशन है और उससे हम बैकवर्ड हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा इंट्रोडक्शन माना जाएगा। इसके अलावा आप एनेक्डोट या फिर स्टोरी से भी इसकी शुरुआत कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, दो ब्रदर हैं राम एंड श्याम, ठीक है। एक बंदा सिटी में रहता है जो कि डॉक्टर है एंड दूसरा जो भाई है वो विलेज में रहता है, अनएजुकेटेड है, स्मॉल किराना शॉप वो चलाता है। इन दोनों के बेटे हैं अजय एंड विजय। दोनों ऑब्वियसली बात है ब्रदर है, काफ़ी अच्छे फ्रेंड्स हैं, लेकिन उनकी जो परवरिश है, जो उनका बैकग्राउंड है वो डिफरेंट होगा, ठीक है। जो अजय है उसको best education and health facilities मिलती है अपनी लाइफ में क्योंकि उसके फादर डॉक्टर हैं, सिटी में रहते हैं। लेकिन जो दूसरा ब्रदर है विजय, उसकी कंडीशन एकदम ही अपोजिट है, उसको health care facilities, education facility life में मिली ही नहीं। और इससे होता क्या है कि जो अजय है वो आगे जाके एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनता है, जबकि विजय उसकी पुअर सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस होती है। तो यहाँ से आप एक्सप्लेन कर सकते हो कि किस तरह से हेल्थ और एजुकेशन का आपके डेवलपमेंट पे फ़र्क पड़ता है। अब फ्रेंड्स ये तो हो गया इंट्रोडक्शन। इसके बाद आप बता सकते हो कि आपके एसे में क्या चीज़ मिलने वाली है, जो भी डिफरेंट डायमेंशंस है उसको आप यहाँ पे ब्रीफली लिख सकते हो। देन अब आप डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशंस को एड्रेस कीजिए, जैसे कि primary health care and education का किस तरह से कंट्रीब्यूशन होता है डेवलपमेंट में।
फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले आपको एक्सप्लेन करना होगा कि प्राइमरी हेल्थ केयर होती क्या है, ठीक है। तो आप चाहें तो डब्ल्यू एच ओ की जो डेफिनेशन है उसको यहाँ पे कोट कर सकते हैं, ठीक है। देन आपको बताना होगा कि किस तरह से हेल्थ केयर से कंट्रीब्यूशन होता है डेवलपमेंट में। आप बता सकते हैं कि primary health care most inclusive, equitable and cost effective approach होती है। अ, इससे, अ, जो वर्कर्स हैं, सिटीजन्स हैं, उनकी हेल्थ काफ़ी इम्प्रूव होती है। आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर काफ़ी, अ, कम होता है एंड अगर आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर ज़्यादा होगा तो इनइक्वलिटी बढ़ेगी, लोग पॉवर्टी में चले जाएंगे, ठीक है। तो इस, इन सब चीज़ों को आप यहाँ पे, अ, बता सकते हो। आप एस डी जी गोल 3 का यहाँ पे, अ, उसको यहाँ पे हाईलाइट कर सकते हो, ठीक है। देन अगर क्राइसिस सिचुएशन है, जैसे कि अभी कोविड की सिचुएशन थी, पैंडेमिक है, एपिडेमिक्स है, तो उसमें प्राइमरी हेल्थ केयर का रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। देन उसके बाद प्राइमरी एजुकेशन, उसका क्या रोल है, अ, इससे लोग हेल्दी होते हैं, हाइजीन की अवेयरनेस आती है, स्किल डेवलपमेंट होता है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ती हैं। फ्रेंड्स, इन सब के आपको फैक्ट्स कुछ इन्फॉर्मेशन देनी होगी ताकि, अ, आपको नंबर ज़्यादा मिले। देन आप बता सकते हैं कि इससे पॉवर्टी रिड्यूस होती है, इनइक्वलिटी रिड्यूस होती है, और अगर इंडिया की कॉम्पिटिटिवनेस को इन्हांस करना है तो उसके लिए एजुकेशन काफ़ी असेंशियल होती है। और भी काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं, आप वुमेन एम्पावरमेंट की बात कर सकते हैं कि अगर एजुकेशन होगी, अच्छी हेल्थ फैसिलिटी होगी तो वुमेन का एम्पावरमेंट होगा। जो सोशल एविल्स हैं जैसे कि दहेज हो गया, चाइल्ड मैरिज हो गया, इन सब में कमी आएगी, ठीक है। फ्रेंड्स, जो मैंने पेस्टल एनालिसिस आपको बताया था, ठीक है, उसको भी आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं कि डिफरेंट पॉलिटिकल डायमेंशन क्या है, इकोनॉमिकल एनवायरमेंटल डायमेंशन क्या है, सोसाइटी पे क्या इफेक्ट हो रहा है, टेक्नोलॉजी पे क्या इफेक्ट हो, होगा, ठीक है, लीगल टर्म्स में आप बात कर सकते हैं। इसके बाद आपको बताना होगा कि किस तरह से पुअर हेल्थ एंड एजुकेशन से हमारी कंडीशन काफ़ी बैकवर्ड है। तो देखिए यहाँ पे आप ग्लोबल हंगर इंडेक्स को कोट कर सकते हैं। इस सिंगल इंडेक्स से आप बता सकते हैं कि इंडिया की रैंक क्या है 94, और किस तरह से काफ़ी सारे डायमेंशन में हम पिछड़े हुए हैं। Under nourishment, child wasting, child stunting, child mortality. And friends, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ये डाटा आपको याद होना चाहिए, काफ़ी अच्छा इसका इम्पैक्ट होता है, ठीक है। तो हमने ये बता दिया कि प्राइमरी हेल्थ केयर और एजुकेशन से किस तरह से बेनिफिट मिलता है और अगर वो पुअर है तो उससे किस तरह से बैकवर्डनेस आती है। तो दो डायमेंशन हमने यहाँ पे कवर कर ली है। अब इसके बाद आप बताइए कि करंट पोजीशन क्या है हेल्थ केयर और एजुकेशन की। तो कुछ डाटा आपको कोट करना होगा, जैसे कि जहाँ तक, अ, प्राइमरी हेल्थ केयर की बात है तो आप बता सकते हैं कि नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट काफ़ी ज़्यादा है इंडिया में, ठीक है। आप नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 4 को कोट कर सकते हैं कि, अ, more than half of Indian women वो एनेमिक है, ठीक है, उसका कितना प्रिवेलेंस है वो आप कोट कर सकते हो। देन आप बता सकते हो कि 65% जो हेल्थ एक्सपेंडिचर होता है इंडिया में वो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर होता है और इससे काफ़ी लोग पॉवर्टी की कैटेगरी में आ जाते हैं, काफ़ी लोग पुअर होते हैं।
देन आप यहाँ पे एजुकेशन की बात कर सकते हो कि उसका क्या करंट स्टेटस है। आप बता सकते हैं कि लिटरेसी रेट इंडिया में अभी भी 76% है और वर्ल्ड एवरेज 86% है। आप आसेर की रिपोर्ट को यहाँ पे कोट कर सकते हो कि पुअर लर्निंग आउटकम्स आते हैं एजुकेशन में, ड्रॉप आउट रेट्स ज़्यादा है, इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी पुअर है। ये सब कंटेंट आपके पास ऑलरेडी होगा, ठीक है, इसको मुझे समझाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। फ्रेंड्स, इसके बाद आपको बताना होगा कि क्या डिफरेंट रीजंस हैं, क्योंकि आपने बता दिया कि किस तरह से कंट्रीब्यूट करता है, आपने ये भी बताया है कि अगर पुअर होगा तो किस तरह से बैकवर्डनेस आएगी, आपने करंट स्टेटस भी बता दिया, लेकिन इसके बाद अब आपको ये भी तो बताना होगा कि भाई क्या कारण है जिसकी वजह से पुअर स्टेट है। तो काफ़ी सारे कारण है कि एक तो हमारा एक्सपेंडिचर काफ़ी कम है, ठीक है, आप उसके, अ, फिगर्स को यहाँ पे कोट कर सकते हैं। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का अभाव है, इंफ्रास्ट्रक्चर की काफ़ी, अ, इनएडिकेसी है, रीजनल डिस्पैरिटीज़ है, सिटीज़ में काफ़ी अच्छा है लेकिन, अ, रूरल एरिया में काफ़ी बैकवर्डनेस है। देन आप बता सकते हैं कि, अ, डॉक्टर टू पॉपुलेशन रेशो, ठीक है, अ, लगभग 10,200 पीपल पे एक गवर्नमेंट डॉक्टर है इंडिया में, तो हमारे यहाँ डॉक्टर्स का काफ़ी अभाव है। और जो डब्ल्यू एच ओ है उसकी रिकमेंडेशन क्या है, वन इस टू वन थाउजेंड, मतलब हर 1000 पॉपुलेशन पे एक डॉक्टर होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से आप ये सब फैक्ट्स भी यहाँ पे बता सकते हैं। आ, हेल्थ एक्सपेंडिचर इंडिया कितना खर्च करता है, 1.5% ऑफ जीडीपी, जबकि जो एडवांस नेशन है वो 5 टू 6%, अ, इसमें एक्सपेंडिचर करते हैं। एजुकेशन में हमारा जो एक्सपेंडिचर है वो 3.8% है, जबकि ये एटलीस्ट 6% होना चाहिए। तो इस तरह से आप काफ़ी सारे रीजंस दे सकते हैं। टीचर की क्वालिटी अच्छी नहीं है, जो राइट टू एजुकेशन एक्ट है उसमें भी काफ़ी सारे इश्यूज हैं। मिड डे मील स्कीम, उसमें फूड की क्वालिटी अच्छी नहीं है, टीचर्स का एब्सेंटिज्म होता है, उनको बहुत सारी दूसरी ड्यूटीज़ पे लगा दिया जाता है। तो काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हैं जो यहाँ पे आप कोट कर सकते हो। अब इसके बाद क्या डायमेंशन आती है, कॉन्स्टिट्यूशनल डायमेंशन। आप बताइए कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, और ये बहुत अच्छी डायमेंशन है, इस, इसके नंबर अच्छे मिलते हैं। तो जो डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट्स में एग्जाम्पल्स दे रखे हैं उनको आप यहाँ पे लिख सकते हो, जैसे कि आर्टिकल 39 ई, आर्टिकल 42, आर्टिकल 21 ए। आप बता सकते हो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट जहाँ पे उन्होंने राइट टू हेल्थ की बात की है, ठीक है। तो ये एक बहुत ही अच्छी डायमेंशन होती है। इसके बाद आप गवर्नमेंट के इनिशिएटिव बता सकते हैं कि गवर्नमेंट एजुकेशन एंड हेल्थ में क्या काम कर रही है, उसकी जो डिफरेंट स्कीम्स है उनको आप बता सकते हैं, जैसे कि right to education act, Sarva Shiksha Abhiyan, ये एजुकेशन में आएगा। देन हेल्थ में आप पोषण अभियान की बात कर सकते हो, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट की बात कर सकते हो, आयुष्मान भारत स्कीम की बात कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, हमने ये बता दिया कि गवर्नमेंट के क्या एफर्ट्स हैं, लेकिन उसमें कुछ इशू जरूर होंगे। तो अब आपको कुछ सॉल्यूशंस बताने होंगे कि क्या और चीज़ें गवर्नमेंट को करनी चाहिए, जैसे कि एक्सपेंडिचर बढ़ाना चाहिए, राइट बेस्ट अप्रोच यूज़ करनी चाहिए, जैसे कि राइट टू एजुकेशन किया वैसे राइट टू हेल्थ होना चाहिए। जो डिजिटल डिवाइड है उसको दूर करना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर पे फोकस करना चाहिए, जो ह्यूमन रिसोर्स के इश्यूज हैं जैसे कि डॉक्टर्स नहीं है, नर्सेज नहीं है, टीचर्स नहीं है, उस पर फोकस करना चाहिए। जो रूरल अर्बन डिस्पैरिटी है, जो एक डिवाइड है, उसको दूर करना चाहिए। बिहेवियरल चेंज की आप बात कर सकते हैं, तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप सोल्यूशन में लिख सकते हैं, ठीक है। अब फ्रेंड्स लास्ट डायमेंशन आती है कंक्लूजन, कि आप किस तरह से कंक्लूड करोगे। फ्रेंड्स हमें पता है कि जो हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड है उसके लिए हेल्थ एंड एजुकेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इससे आप कंक्लूड कर सकते हो। यहाँ पे आप इकोनॉमिक सर्वे 2018-19 की रिपोर्ट कोट कर सकते हो, जिसमें कहा गया है कि जो हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड है उसको पूरी तरह से यूटिलाइज करने के लिए हेल्थ एंड एजुकेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जो सोल्यूशन हमने बताए हैं गवर्नमेंट को उस पर एक्ट करना चाहिए। उसके बाद आप कोटेशंस यूज़ कर सकते हो, जैसे कि एक बहुत ही शानदार कोटेशन है मदर टेरेसा का, yesterday is gone, tomorrow has not yet come, we have only today, let us begin. ठीक है, तो आप यहाँ पे बता सकते हैं कि गवर्नमेंट को अब एक्ट करना चाहिए, काफ़ी अच्छा कंक्लूजन होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आपने इस ऐसे की शुरुआत किसी स्टोरी से की है, एनेक्डोट से की है, तो एंड भी उसी से ही होना चाहिए। अगर आपने अजय एंड विजय की स्टोरी लिखी है, ठीक है, तो आप कंक्लूजन में लिख सकते हो कि गवर्नमेंट को health and education facilities provide करनी चाहिए ताकि अजय एंड विजय जो डिफरेंट बैकग्राउंड से आते हैं उनका फ्यूचर डिफरेंट ना हो। ठीक है, इस तरह से आप इसको कंक्लूड कर सकते हो। अब फ्रेंड्स ये ऐसे तो यहाँ पे ख़त्म हो गया है। अब हम क्या करेंगे, एक लर्नर की जो आंसर शीट है उसको डिस्कस करेंगे, देखेंगे कि कहाँ पे उन्होंने अच्छा किया है और कहाँ पे इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। तो फ्रेंड्स देखिए अगेन जो इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है उसमें काफ़ी लंबा पैराग्राफ इन्होंने लिखा है। फ्रेंड्स मैं हमेशा मना करता हूँ कि लॉन्ग पैराग्राफ्स मत लिखिए, क्योंकि आप खुद देखिए अगर आप एग्जामिनर होंगे तो आपका इंटरेस्ट नहीं आएगा लंबे पैराग्राफ्स पढ़ने में, तो आपके पैराग्राफ्स छोटे होने चाहिए, इनको आप डिवाइड कीजिए। शुरुआत में आपने बैकवर्डनेस के बारे में बताया है कि किस तरह से इंडिया में बैकवर्डनेस है, तो ये भी एक सही तरीका है इंट्रोड्यूस करने का, लेकिन ये काफ़ी लंबा पैराग्राफ होगा। यहाँ पे आपने काफ़ी सारे लोगों को कोट किया है, जैसे कि बर्मीज इकोनॉमिस्ट हैं, उनको आपने कोट किया है, ये काफ़ी अच्छी बात है। देन उसके बाद आपने इंडिया की रैंकिंग बताई है यूएनडीपी में, तो आपने इस चीज़ को बताया कि किस तरह से इंडिया की बैकवर्डनेस आ रही है, ये भी एक अच्छी चीज़ है। देन आपने फिर से काफ़ी लंबा एक पैराग्राफ लिखा है जहाँ पे आपने हेल्थ एंड एजुकेशन की इंपॉर्टेंस को बताया है। ठीक है फ्रेंड्स देखिए आपको हेडिंग लिखनी चाहिए कि अब आप किस चीज़ को हाईलाइट करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे पता नहीं चल रहा है कि एक पैराग्राफ के बाद दूसरे पैराग्राफ में किस चीज़ को आप एक्सप्लेन कर रहे हो। तो आप चाहें तो हेडिंग लिख दीजिए, ठीक है, या फिर आप चाहें तो शुरुआत में एक, एक पैराग्राफ लिख दीजिए जहाँ पे आप बता दें कि आप कौन-कौन सी डायमेंशन कवर करने वाले हो। इसके बाद अगेन इस पैराग्राफ में आपने हेल्थ एंड एजुकेशन की इंपॉर्टेंस बताई है, ठीक है। आ, फिर उसके बाद इस पैराग्राफ में आपने पुअर हेल्थ इंडिकेटर्स उनको विथ फैक्ट्स यहाँ पे बताया, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। फ्रेंड्स देखिए, आपको हेडिंग ज़रूर लिखनी चाहिए, ठीक है। हेडिंग लिखेंगे तो उससे काफ़ी अच्छा इंपैक्ट होता है, ठीक है। देन इस पैराग्राफ में आपने बात की है माल न्यूट्रिशन की, तो फिर से आप जो पुअर हेल्थ इंडिकेटर्स हैं उनकी बात यहाँ पे कर रहे हो, ठीक है। देन यहाँ पे आपने कुछ सोल्यूशन देने की कोशिश की है, लेकिन सोल्यूशंस काफ़ी ब्रीफ में दिए हैं, ठीक है, जबकि एक अलग सेपरेट टॉपिक होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद फिर से आपने जो पुअर हेल्थ इंडिकेटर हैं उनको यहाँ पे लिखा है। फ्रेंड्स देखिए, इस तरह से आपको चीज़ों को डिसकंटिन्यू नहीं करना है। आप एक पैराग्राफ में केवल इश्यूज लिखें और फिर अगले पैराग्राफ में केवल सॉल्यूशंस लिखें, इसका इफेक्ट काफ़ी अच्छा होगा। देन यहाँ पे आपने गवर्नमेंट के इनिशिएटिव लिखे हैं, जैसे कि नेशनल रूरल हेल्थ मिशन वगैरह, आयुष्मान भारत, ये एक अच्छी चीज़ है, ठीक है। यहाँ पे भी आप हेडिंग लिख सकते हो कि अब इस पैराग्राफ में आप किस चीज़ को एक्सप्लेन करने वाले हो। देन अब आपने एजुकेशन के बारे में बताया है कि उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, क्या इश्यूज हैं एजुकेशन के साथ और गवर्नमेंट के क्या इनिशिएटिव्स हैं, ये आपने यहाँ पे लिखने की कोशिश की है। ये काफ़ी अच्छी एक चीज़ है, लेकिन आपको यहाँ पे हेडिंग लिखनी चाहिए। देन फिर से काफ़ी लंबा पैराग्राफ आपने लिखा है और इस पैराग्राफ में आपने एजुकेशन में जो इश्यूज हैं जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह नहीं है, एनरोलमेंट रेट काफ़ी कम है, इसको आपने यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। फ्रेंड्स मैं फिर से कहूँगा कि आपको ना पैराग्राफ यहाँ पे चेंज करना चाहिए, ठीक है, ताकि आपके पैराग्राफ ज़्यादा लंबे ना हो और एग्जामिनर का इंटरेस्ट बना रहे। इसके बाद आपने एंड किया है और एंड में कुछ सोल्यूशन नहीं दिए हैं, काफ़ी कम सोल्यूशंस दिए हैं एंड काफ़ी एब्रप्टली आपने यहाँ पे एंड किया है। फ्रेंड्स देखिए, आपको सोल्यूशंस बताने होंगे, क्योंकि ऐसे जब पूछा गया है तो केवल इश्यूज बता के आप नहीं रहोगे, आपको कुछ सोल्यूशंस बताने होंगे। और भी काफ़ी सारी डायमेंशन जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशनल डायमेंशन, वो आपने मिस की है यहाँ पे, ठीक है। तो डायमेंशंस ज़्यादा से ज़्यादा रखिए और सोल्यूशंस ज़रूर दीजिए। एंड फ्रेंड जब भी आप ऐसे को एंड करें तो इस तरह के किसी तरह के सिंबल्स वगैरह मत, मत बनाइए, ये इररिलेवेंट चीज़ें हैं, इसको आपको अवॉइड करना चाहिए। अब फ्रेंड देखिए, ये तो हो गया पूरा ऐसे। आपको अपने स्ट्रक्चर पे थोड़ा सा वर्क करना होगा, हेडिंग्स वगैरह यूज़ कीजिए, कंटेंट का इशू मुझे लगा नहीं, ठीक है, लेकिन सॉल्यूशंस वगैरह आपको देने होंगे। अब फ्रेंड्स देखिए, हमारा ये जो ऐसे का सेशन है, इसका पर्पस क्या है।
इसका पर्पज़ ये है कि आप खुद से ऐसे को अटेम्प्ट करें और फिर, अ, उसका रिव्यू करें और जो भी, अ, इश्यूज हैं वो मैं यहाँ पे हाईलाइट करूँगा। बट फ्रेंड्स, जिस बंदे ने भी ये ऐसे लिखा है, अ, उसके लिए मेरी एडवाइस होगी कि बेटर होगा कि आप खुद से ऐसे को अटेम्प्ट करें। और मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, इतना हिंट काफ़ी है। तो फ्रेंड्स, हमारा ये सेशन यहीं पे ख़त्म हो गया है। अगर आपके कोई भी इश्यूज हों, कोई भी डाउट्स हों तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं सबका डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये सेशन अच्छा लगा हो तो डेफिनेटली इसको लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। All the best friends, good bye.